नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक वार फिर से आप सभी लोगों का आपने अपने यूट्यूब चैनल के लिए स्टेडी क्लासेश 2.0 पर मैं संदी प्यादफ आज फिर से संदे के आया हूं फिजिक्स क्लास 12 के लिए कुमार मित्तलगी जैसा कि आप सभी लोगों को पता है क्लास 12 के कुमार मित्तलगी किताब को स्वाव कर रहे है हमने पिसली क्लास तक चैप्टर फरस्ट के दस नमेरिकल को स्वाव किया था कोशय नमबर 11 से आजम स्वाव करेंगे कोशय नमबर 11 आप दोंगे इश्कीन पर होगा आप भुशे पढ़ें और स्वालग करने के इवं बैदुत जो गुर्ट्वा का सडवल है उनकी जो कितने बुना है उसके में कर ना कर नहीं है चलिए देखते हैं दूरी दे रखी है 0.1 एंग स्टॉंग अर्थाथ आर का मांदि रखा है इस सवाल के अंदर गत 0.1 एंग स्टॉंग आपको पता है जब हम इस एंग स्टॉंग को उटाते हैं तो 0.1 इंटू 10 टी पावर माइनस 10 जोड़ जाता है यह हो गया कनबर्ट मीटर आपको पता है अलफा कड़ की बात ही यह यह अलफा कड़ पर जो आ करना की जाए अर्था कुलाम के नियम से आप निकाल सकते हो एफ शॉड में लग के दे रहे हैं आप रवैद्द के लिए अर्था आपको फॉर्मूला पता रहता है नाइन इंटू 10 टी पावर 9 q1 q2 बटी आर इसके यह कुलाम के नियम से होता है वैदिक वल ठीक है इसे कर हम सौलब करते हैं तो निकल के आता है जिए देखते हैं नाइन इंटू 10 टू पावर 9 q1 3.2 इंटू 10 टू पावर माइनस 19 इंटू 3.2 इंटू 10 टू पावर माइनस 19 क्योंकि q1 और q2 मान दूनों का एक ही है इस बज़ए से और का इस मान दे रख है 0.1 इंटू 10 टू कर देते हैं नौ दस परखात उननेस और उननेस अर्टिस अगर अर्टिस में से नौ चला जाएगा अर्टिस माइनस का है नौ प्लस का है तो बचेगा उन्तिस तो बचेगा 3.2 इंटू 3.2 और दस परखात बचेगा माइनस का 29 और बटिव हो जाएगा 0.1 इंटू 10 टू पावर माइनस का 10 का होल इसके है यह निकल के आ रहे है एफ वेद्दुत की के इसका हमें गुर्ता करश्वर्वल से तुलना करनी है यह निकल गया है एफ वेद्दुत के लिए अगर गुर्त कर है आपको एक वाद पता होगी जो घृतिवा करसड़ वरावर फॉर्मुला है जी-घृतिवाटव वरावर प्वार जी के मान अगर आपको पता है तो आप इसली शॉल्व कर सकते हो M1 बरावर होगा M2 क्योंकि अलफा कड़ पर जो अलफा कड़ का दर्भिमान होता है वो होता है 6.6 into 10 to power minus 27 kg ये अलफा कड़ का दर्भिमान होता है अगर हम इस G का मान करें इस G का मान जो फिक्स होता है 6.7 into 10 to power minus 11 ये ये गुर्ती तो जो होता है इसका मान फिक्स रहता है चलिए अब हमें इस फॉर्मॉले के अंतर गर ये भी पूट अप करके रेखते हैं तो क्या निकल के आएगा F गुर्तव कर सब बरावर क्या निकल के आएगा G का मान 6.7 into 10 to power minus 11 into M1 M2 का जो मान होगा 6.6 into 10 to power minus 27 into 6.6 into 10 to power minus 27 बटी आर स्केर रहेगा आर स्केर अर्थाग 0.1 into 10 to power minus 10 का whole square चलिए इसे स्वालप करते हैं कहा तो कोई स्वालप करेंगे तो निकल के आएगा 6.7 into 6.6 into 6.6 into 27 और 27 चमवन चमवन और गया रहे 65 10 to power minus 65 बटी 0.1 into 10 to power minus 10 का whole square यह निकल के आ रहे F गुर्तव कर सब के लिए F गुर्तव कर सब अब आपको एक बात पता है आप एफ वैदुत अर्था बैदुत बल भी निकाल चुके है F गुर्तव कर सब भी निकाल चुके हैं आपको इन दोनों में देखना है कौन कितने गुना है तो उसके लिए आपके आगर सकते हो अगर आप एफ गुर्तव कर सब को भाग करोगी एफ वैदुत वाग एफ गुर्तव कर सब तो क्या निकल के आएगा चलिए देखते हैं से F गुर्तव कर सब बराबर एफ वैदुत का मान है 9 इंटू 3.2 इंटू 3.2 इंटू 10 बावर माइनस का 29 बटे और अर्था 0.1 इंटू 10 बावर माइनस 10 का हुल स्केर है बटे वwarm का बटे अर्था है गुर्त का गुर्तव कर सब कर सिक्स प्यइबंस इंटू 6.6 इंटू 6.6 इंटू 10 बावर माइनस का 65 बटे जीरो 6.1 इंटू 10 बावर माइनस का अच्छा आप जो चीज कर रही है उसे काट दो बागी चीजों को सॉलब करते हैं आपको पता है आर कमान जो नीचे है यहाँ भी दिरख आपसे कट जाएगा उपर जो बचा हुआ है और नीचे बचा हुआ है उसे लिखो अब मल्टिप्लाई करो बचा हुए 9 3.2 into 3.2 into 10 to power minus का 29 बटी 6.7 into 6.6 into 6.6 into 10 to power minus 65 अभी मिस्टे सॉल्व करते हैं बत्तिस इस अगर बत्तिस माले रहे वत्तिस और बत्तिस का स्क्राइब एकजार 24 होता है एकजार 24 अर्थात इसे आप लिख सकते हूँ 9 into 10.24 into 10 to power minus 35 उपर जो है मनीचे मानस का 65 है उपर जाएगा प्यस का 65 हो जाएगा अगर आप 65 में से अगर आप 29 घटा देते हो तो घात बनेगी 10 पर घात 36 एक बाद चेक करने ना 65 अगर यहां से 6 बचेगा और यहां रह जाएगा 5 36 ही बचेगा बटी जो निकल के आएगा 6.7 into 6.6 into 6.6 चलिए इसे हम सॉल्व करते है नो का अगर आप इसमें मुल्टिप्लाइग करते हो तो जाएगा 9.36, 3, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 ओर अगर आप इनका आपस में गुणा करते हो तो गुणा करना 6.7, 6.6 into 6.6 अगर आप गुणा करोगे तो निकल के जो आएगा वह मेरे पास मैंने पहले से गु अगर आप इसका यहां पर डिवाइड करते हो अर्थाद एफ वैद्ध बटी एफ गुर्था करते हो अगर आप इसे सॉलप करते हो तो निकल की जो आएगा दसपर घाद 36 बना रहा है अगर इसे घाद में कनवर्ट करना है सही से जैसा कि आपकी किताब में आंसर आ रहा है अर्था 3.15 यहां पर आप 8 कर सकते हो इन्टू 10 टूबर 35 यह हो जाएगा आपका अंसर आई होग आप लोग इस सवाल को समझ में आया होगा आप एक बार स्क्रीन चौड़ लें और मैं तब तक साइड नहीं हो रहा हूँ तो 10 टूबर मैनस का 14 बटी आर स्केर अर्थाथ एक का स्केर इसे अगर आप स्वाल करते हो तो निकल के आएगा 9 इंटू 16 और 16 इसे अगर माली रहे तो इसका अगर आप मल्टिप्लाई कर होगे तो निकल के एगा 2.56 इंटू 14 और 14 28 अगर आप 28 में से 9 को घटा दो तो निकल के आएगा 10 टू पावर का माइनस का 19 बटी एक अगर आप यहाँ पर आपस में गुड़ा करते हो तो निकल के आएगा क्योंकि दो अंक बाद इसमलब हो जाएगा और थाथ 304 दो अंक बाद इसमलब लग जाएगा यहां से निकल के आएगा 10 टू पावर माइनस 19 की रूप में अगर आप इसको भाद में और कनवर्ट करना चाते हो तो निकल के आएगा 2.304 इंटू 10 टू पावर 18 माइनस का 18 नियूटन का दूरे वो वन लगेगा कोशन नमबर बारे के रूप में आई हो आप तो को यह सवाल संज में आया होगा कोशन नमबर जो 13 है वो आप लोगों की इश्कीन पर होगा आप उसे पढ़ें और सौलब करने की कोशिश करें पहले की तरह मैं अपने सवाल अपनी कि किताब से पढ़ूंगा किताब आप लोगों को पता है कुमार मित्तल की इस किताब से नुमेरिकल को लगवा रहे हैं यह 2023 और 24 के लिए जो एडिसन आया है नया एडिसन है इसी से हम सारे सबाल को लगवा रहे हैं कोशन नमबर 13 जो है वो आप लोगों के स्कीन पर है 10-0 मीटर की दूरी पर इस्टेत हो तो उनके बीच वैद्दवल गयाद कीजिए सबसे पहले हम से वैद्दवल पूछा गया है अर्थात F का मान पूछा गया है चलिए इसे हम निकालते है Q1, Q2 और बीच की दूरी दे रखिए चलिए देखते है Q1 का मान दे रख है Q1 का मा अर्थात मान पूछा गया है पहले की तरह आपको पता है वलका फॉर्मुला यही बाला लगेगा इस बार हम फॉर्मुले को ना लगा का डिरेक्ट से सवाल को सौलब करेंगे F बराबर हो जाएगा 9 x 10 to power 9 आपको पता है Q1 और Q2 रहता है Q1 का वेटावान जो दे रख है 80 बटे 3 इंटू 10 परखात माइनस करनो और Q2 का जमान है वो है 160 बटे 3 इंटू 10 परखात माइनस करनो बटे आर इसकेर अर्था 0 दसमलब 1 0 का होली स्केर आपको पता है दसमलब क करनो यह चीछ भी आपस में कतम हो जाएगी यहां से जो निकलके आएगा वो हो जाएगा एवरावर अगर आप सुले कर आप 8 में गड़ा करते हो तो निकल कि आएगा 2010 अर्था डवल जीरो बन जाएगा ऑर 6 188 निकलके आएगा ठीक है इंटू 10 परखात माइनस करनो पही नीचे जो इसका अगर हम स्केर करेंगे तो यहां से निकल गया है का जीरो जीरो बन दस्मलब अटाओंगे ऊपर फिर से दो जीरो हो जाएंगे ठीक है यानि कि एफ का जो माना रहा है एक अगर आप इसे सही करना चाते हो एक तो तीन चार पांच छे अगर इससे चे घात कम करोगे तो इसे अब लिख सकते हो एक वरावर बन पॉइंट टू एट इन्टू टू पावर माइनस का थिरी न्यूटन का वल लएगा एक आविस आपके पास 80 वटे तीन था और दूसरा आविस आपके पास 160 वटे तीन था इन दोनों को जीरो दूसलव वन जीरो कीज मीटर की दूरी पर रखे गए थे तब आपसे पूचा गया था इनके विज्जो वैद्द वल लगोगा वो कितना होगा सवाल में आगे सब्सक्राइब करेंगे तो क्या होगा चाहिए समद्द करने के लिए एक यू राव जो होता है क्यूवन पिलस क्यूटू वाइट यह हो जाता है यह मिने चाहिए सम्द्द करेंगे तब अगर आपको पता है क्यों कमान दे रखा है सवाल के अंतरगत 803 इन टू दस पर घा मैनिस करनो इस पूरे का बटे दे रखा है दो अगर आप इस पूरे को सॉलब करोगे तो निकल के आएगा अर्थात भिंदी बनेगी दस पर घात मैनिस करनो ओमन चला जाएगा ऊपर हो जाएगा 80 और 160 240 बटे 6 यह 6 कैसे हुगा आप इस पूरे भिंद को सॉलब करेंगे औ और तीन के सब्सक्राइब कर दो से के साथ मैंटिप्लाई हो जाएगा इस बज़े से 6 एकम 6 624 अर्थात यहां से क्यू और क्यूट वार क्यूट का जुमान निकल के आएगा क्यूट बराबर होगा क्यूट के पर यहां से निकल के आएगा 40 इंटू 10 पर घात माइनस का 9 उ दिया उस समय इस क्यूट और क्यूट कमान जो है वो चैंज हो गया आ रहे नीचे कर तो नहीं रहा चलो ठीक है चला है अगर हम देखें क्यूट अब हम अगर इस पर आविस वह बल देखें तो हमसे बल पूचा गया है एफ बराबर 9 इंटू 10 पावर 9 क्यूट और क्यूट इंटू एजपावर मायनस कम नूख इंटू जालेस इंटू 10 पावर मैनस करनो बट्रैर आर इसकेर अर्थाथ जीरोक पुईंट वन का गोल इसकेर इसे मगर सॉलॉ प करते हैं तो तेना जा स्मय वारह एक बार था हो जाएगा और इसे इसे इसालब कर लेते हैं चार चौक सोले हो जाएगा सोले निम्मा 144 अर्थात 144 हो गया दो जीरो यहां पर थे दो जीरो लगा दो टेंट पावर मैनिस नो लिखा रहे ने तो बटे अगर आप इसका स्वेश्व करते हो जीरो पॉइंट वन या रथा ज की तरह है हाँ पर अगर आपको घाते सही करनी है तो एक तो तो तीन चार पांच छे अगर अंक बाद दसमर लिके आओगे तो वह क्या उपर से छे घात कम हो जाएगी वन पुइंट फोर फोर इंटू टेंट पवर माइनस का थरी न्यूटन का वल लगेगा आई हो आप इस स्क्रीन शोट लें अगर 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 देखते हैं आगे का कोशन कोशन नंबर 13 तक हो चुके हैं कोशन नंबर 14 जो है वो आप लोगों की इसकी पर होगा आप उसे पढ़ें और सॉल्प करने के कुछिश करें और हम इस सवाल को अपनी किताब से पढ़ना है न्यूटन के वल से प्रतिकर्सित करते हैं कि यह दे दोनों आविशों का योग नो माइक्रो कुलाम हो तो उनका अलग-अलग मान गयात कीजिए दो दूरी दे रखी है वल दे रख है और मान दे रख है दो इनके वीच की जो दूरी है अर्थात आर्क कोशन नंबर 14 जो है आर का मान है 0.1 मीटर ठीक है इनके भी जो बल लग रहा है एफ और आवर 18 न्यूटन का बल लग रहा है अगर हम दोनों आविशों को जोड़ दे Q1 प्लस Q2 तब निकल के आता है 9 माइक्रो कुलाम अर्थात आपको एक बात पता है जो माइक्रो लिखा हुए है इस माइक्र प्लस Q2 अगर दोनों आविशों को जोड़ दे तो नौ माइक्रो कुलाम है आपसे Q1 कमान अलग से पुचा गया है और Q2 कमान अलग से पुचा गया है इसे सॉल्प करने के लिए आपको देख जाए क्या दो अच्छा एफ बराबर जो फर्मुला होता है आपके पास 9 इंट अगर आप इसे स्वल्प करते हो तो क्या निकल के आएगा चलिए देखते हैं इसे पहले की तरह आपको वल कमान दे रखा है अठार है बराबर 9 इंटू 10 टू पावर 9 Q1 कमान बेटा जो है Q2 कमान आपको नहीं दे रखा बटे आर स्केर अर्थाद 0.1 का होल स्केर चलिए हम यहां से Q1 प्लस Q2 Q1 इंटू Q2 कमान निकाल सकते हो अगर हम निकालेंगे तो यहां पर हो जाएगा 9 से कार दो 9 एक 9 9 नो दूनिया अठार है अर्थाद यहां हो जाएगा 2 इन्टू जीरो प्लस इसका अगर स्केर करेंगे तो जाएगा 0.01 बटे 10 प्लस नाइन और यहां हो जाएगा Q1 Q2 यहां से निकल के आएगा Q1 इंटू कमान निकल के आएगा Q1 Q2 कमान निकल के आएगा यहां हो जो इसे हम लिख सकते हैं एक दो गोड़ैं दस परखाथ मैनस का नो ठीक है और यह जो है 0.01 इसा यहां लेख सकते हो OST झार यहां है जात मैनस का दो पर Egypt मैनस का दो आर्थाथ आपके पास यहां परखात हो जाएगी जब्स पर रहार माइनस की 11 है ठीक है यहां से आपको Q1 into Q2 का मान आपको पता लग दिया Q1 into Q2 का मान आपको पता है और Q1 प्लस Q2 कमान पता है देखिए अब आपने एक फर्मुला जो बच्पन में पढ़ा होगा फर्मुला है यहां पर लिख रहा हूं उस फर्मुले को Q1 माइनस Q2 का होल स्केर फर्मुला हो जाएगा अर्थात A-B का होल स्केर जिसे आप लोगों ने पढ़ा रखा है तो हो जाएगा Q1 का स्केर पिलस Q2 का स्केर माइनस 2Q1 Q2 अगर हम इसमें क्या करें 2Q1 Q2 जोड़ दे और 2Q1 Q2 घटा दे अगर हम जीसे कि आप लोगों हम पता है अगर हम A-B का होल स्केर खोलते हैं तो A-B स्केर माइनस का टूव अगर माइनस का खोलते हैं तो A-B का हम घटा दे और 2 A-B का घ्टा दिया अगर इसमें पर क्या होगा यह स्कैरल अपको पता है क्या बना देगा एक पिलस बिका मैइस कर दो मियर्था कुर्व चब बन जाएगो और यहां पर पूखा और रखेंगा आप से कल किसकेए minus q2 का whole square चलिए देखते हैं अब आप में इसको जो भी मान पते हैं वो इसमें आप follow कर दो निकल के आएगा q1 plus q2 का मान दे रखा है यहाँ पर 9 into 10 to power minus 6 का whole square इस पूरी का मान दे रखा था minus 4 q1 और q2 का मान कितमें दे रखा है यहाँ पर इसमें घटाने के कोशिश करोगे तो आप घटाने निकल के आएगी तो कि यहाँ पर लिख्यू इस अंग्याओ पर घाट जो है वो अलाग अलाग है सबसे पहले हमारा काम किया रहेगा हम घात को बराबर करें अगर हम घात को बराबर करते हैं अगर हम इस पर खाट दस बनाएं अगर दस बनाएंगे तो निकल गएगा जीरो पॉइंट वन इंटू टेन टू पावर माइनस का टैन अगर आपको अगर यहाँ से अगर आपको बनाएं अगर आपको वही फॉर्मुला आपको पता होगा यह अगर अगर क्यू बन प्लस क्यू टू का मान अगर यह दे रखा है और क्यूबन और क्यूबन माइनस क्यूटू कमान आपने यहां से निकाल लिया तो आप कोई फॉर्मुला पता है जब आप ग्लास टैन्स में आप लोगों ने सीखा हुआ ए प्लस भी और ए मैनस भी वाली बहुत साधर जो जो हम उनसे विस्तापन बिदी से प्रतिस्ताप देखो हुआ कि यूवय प्लस क şu टू हम क्या करें इसमार दें प्लस क्यूबन माइनस का क्यूटू समी कर एक और दो मइल देख रहें में लोग लोग अच्छा यहां पर हो जाएगा 9 in to 10-6 और यहां हो जाएगा contractors 10 to power minus 12 ठीक है यह आपस में कट जाएगा और यहां से निकल गएगा Q1 Q2 ठीक है एक गलती जो हुई है वो यह रहा यहां पर यह पूरा स्केर चल लाता है यहां पर अगर यहां भी स्केर होगा तो यहां से क्यों और Q2 का मान निकल गयाएगा Q1 खांट का ग्रूड लेकर तो जाएगा दसकीषी कि घाथ मैंन स्केर ठीक है और सारी बात सही है यहां भी हो जाएगा दसकी घाथ मानिस कर यहां से निकल गया अचार अगर तो पर खांट आज सिस्वास ऐसाइए अन बतले तो यहां पर क्वेश्ण नहें रहेगा 9 और एक 10 और 10 परगाद माइनस का चाहिए इसे गर आप काटोगे तो 2 पंजे 10 अर्थात Q1 का जुमान आगे आपके पास 5 इंटू 10 परगाद माइनस 6 इसे आप लेख सकते हो Q1 का मान 5 माइक्रो कुलाम अब इस Q1 का मान आप समीकरण 1 में रखो चाहें 2 में रखो उससे कोई फार्क नहीं पड़ेगा यहीं पर सॉल्फ कर ले रहे हैं Q1 का मान समीकरण 1 में रखने पर जब समीकरण 1 में रखोगे तो हो जाएगा 5 माइक्रो कुलाम प्लस का Q2 बराबर पूरा ओर और रखो दे रख रहे हैं आप इसकीन शॉट ले में धूर लीजी आप इसकीन शॉट चलिए देखते हैं Q1 नमबर 14 तक हो चुका है Q1 नमबर 15 आप लोगों की स्कीन पर होगा चलिए देखते हैं Q1 में रख है दो रेडा आब इसे धूल के कड कडों के बीच की दूरी एक मिली मीटर है और वे एक दूसरे से 4 इंटू दसफर घात मैनस 5 न्यूटन के वल से प्रितिकरसित करते हैं यह एक आबेश दूसरे आबेश का 4 गुना हो तथा उन पर आबेशित इलेक्टोनों को अलग-अलग हमें ग्याद करना उन पर आबेशित इलेक्टोन कितने कितने अर्थात एंबन और एंटू का मान आप चे पूचा गया है और इसमें प्रतिक इलेक्टोन पर जो आबेश दे रखा है वो दे रखा है पांच बटे तीन इंटू दस पर घात माइनस का उननिस ठीक है अच्छा इस सवाल में जो मान दे रखे हैं वो मैं लिखे दे रहा हूँ देख बार आर का जो मान है कोशन नमर पंद्रे आर का मान दे रखा है एक मिली मीटर अर्थात इसे अगर आप मीटर में चेंज करोगे दस पर घात माइनस का तीन मीटर और वल जो है वो दे रखा है 4 इन्टू 10 पर घात माइनस का 5 न्यूटन और इनके बीच अर्थात जो आवेज है वो दे रखा है अर्थात आवेज को चाहें आप E से लिखो या फिर आप Q से लिखो तो वो हो जाएगा 5 वटे 3 इन्टू 10 पर घात माइनस 19 की रूप में ठीक है सवाज में एक बात तहले से दे रखी है कि एक आवेज दूसरे आवेज का 4 गुना है अगर पहला आवेज अगर आपके पास Q है पहला आवेज अगर आपका Q है तो दूसरा जो आवेज होगा वो कितना हो जाएगा 4 Q पहला आवेज दूसरे आवेज का 4 गुना है पहला आवेज अगर Q है तो दूसरा आवेज 4 Q चलिए से हम स्वालब करते हैं F वरावर फॉर्मूला हो जाएगा 9 इंटू 10 टू पावर माइन Q1 Q2 वर्टे और स्केर ठीक है एक बार मान आप चेक कर लेना मान यही दे रखे है ठीक है जो एफ का जो मान है वो है 4 इंटू 10 टू पावर माईनस का 5 Q1 का मान 9 इन तू 10 टू पावर 9 Q1 का मान है वो नहीं दे रख़ा Q1 का मान आप लगा दो Q और Q2 का मान है 4 Q हो जाएगा और R हो जाएगा 10 to power minus 3 का whole square चलिए इसे हम solve करते हैं पर चार करते हैं एक बार में तो यहां हो जाएगा दो यह 4 यह 4 कट जाएगा ठीक है एक बार पर काट दिया यहां पर बचेगा 10 पर घात minus का 5 इन्टू यह cross multiplication जो उपर पहुंच जाएगा अर्था यह हो जाएगा 10 पर घात minus का 6 बटे 9 इन्टू 10 पर घात 9 बराबर Q और Q क्या हो जाएगा Q square की रूप में चलिए आगे देखते हैं यह हो जाएगा Q square बराबर 10 पर घात 11 हो जाएगा यह उपर जाएगा यह भी मैनस का हो जाएगा अर्था दस पर घात मैनस का 20 बटे 9 यह आपसे यहां से Q square का मान आ रहा है ठीक है अगर आप यहां से Q का मान निकालोगे तो हो जाएगा दस पर घात मैनस का 10 बटे 3 और Q बराबर आपने फर्मुला पढ़ाए एन एक रूप में Q बराबर N E तो यहां हो जाएगा 10 to power minus का 10 10 to power minus का 10 बटे 3 और E का मान वो दिरक है तो इसे अपस्वालप करते हो N यहां से रह जाएगा पांच बटे 3 इंटू दस पर घात मैनस का उनिस बराबर 10 to power minus का 10 बटे 3 तीन से 3 कट जाएगा इसे गर आपका श्यांतर करके इधन लेकिया बटे 5 इंटू 10 पर घात minus का उनिस बस पर घात मैनस का उनिस है उपर देगा प्लस का उनिस अगर 10 को घटा देगा गओचेगा मैनस दस का बूर्ड ज्पर घात इसे एक लिखना चाहो तो लिख सकते हो घात अगर आज लिख सकते हो यहाँ पर दस लिख सकते हो बटे 5, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, अर्धाद N कमान आ रहा है, 2 इंटू 10 टू पावर 8, इलेक्ट्रोन, ठीक है, यह अगर आपके पास मालो N1 का जिमान निकल गया है, तो N2 कमान कैस सब्सक्राइब करें, अर्था 2 का अगर हम 4 गुना करते हैं, तो 8 होता है, आई हो, आप सभी लोगों को यह कुशन नमबर 15 आप लोगों को समझ में आ जाया है, अगर वीडियो समझ में आ रही है, तो वीडियो को लाइक करें, अगर अभी तक आपने मेना चैनल को सब्सक् सब्सक्राइब करें, तब तक कि लिए वाई, सी यू, नेक्स्ट